Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is C.S. Payal and this video में हम पढ़ने जा रहे हैं Buyer-Seller Meets के बारे में C. किसी भी transaction के होने के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होता है कि एक party दूसरी party के आमने सामने आए मार लिजे आपको किसी के साथ transaction करनी है तो आपका वहाँ पर present होना जरूरी है? उस इंसान का भी present होना जरूरी है? I am not saying physically present होना जरूरी है लेकिन virtually भी तो है ना? ऐसे मान लिजे, online platform पर भी if you are interacting सामने वाले इंसान आपसे video conferencing पर बात कर रहा है He is still there in front of you ना? तभी तो transaction हो पा रही है तो यह यहाँ पर बोलते हैं कि बहुत ज़्यादा जरूरी होता है MSME जब अपना समान बेचे तो उसके लिए उनको एक platform मिले जहाँ पर वो as a seller जा पाएं और उनके सामने buyers आ पाएं तो ऐसी arrangement करवाने के लिए भी government बहुत ज़्यादा help करता है MSMEs की और यह किसका पार्ट है अगेन यह marketing का ही पार्ट है मैंने आपको बताया था कि government marketing में बहुत ज़्यादा help करता है MSMEs की small businesses की तो यह भी एक criteria है जिससे government अपनी तरफ से जतनी help हो सके वो provide करने की कोशिश करता है It says buyer seller meets मतलब ऐसी meets जहाँ पर buyer और seller मिलते हैं बातचीत करते हैं एक दूसरे की problem सुनते हैं एक दूसरे की need सुनते हैं और उसके according ही decision लेते हैं या पर transaction करते हैं What they say, bulk buyers such as railways, defense, communication departments and large companies are invited to participate in buyer seller meets to bring them closer to MSMEs for enhancing their marketing competitiveness इनका कहने का मतलब है bulk buyers मतलब कौन? जो कोई भी समान bulk में खरीते हैं जैसे हम लोग हैं हम क्या करते हैं? शॉप पे जाते हैं एक दो आइटम खरीत के आ जाते हैं ठीक है? एक ऐसा इनसान गया जिसके घर में शादी है और उसके घर में guest आने वाले हैं उसको cold rings खरीदनी है उसको wafers खरीदनी है तो वो क्या करेगा? एक दो package तो नहीं लेके जाएगा ना उससे पता है एक इनसान आएगा एक guest आएगा उसके सामने खुलेंगे तो दूसरे के इसके लिए दुबारा आपको लेने जाना पड़ेगा तो क्या prefer करेगा? कि मैं bulk में खरीद लू तो जब हम बहुत जादा quantity में खरीदे हैं तो हम क्या कहलाए जाते हैं? bulk buyers तो इनका कहने का मतलब है कि railways usually railways क्या होता है? bulk में items खरीदे है क्योंकि उसे पूरे railways में distribute करनी होती है और पूरे मतलब इतनी सारी needs को satisfy करना होता है defense again इनकी भी same वो है communication departments और large companies ये कभी भी छोटी मोटी चीजें नहीं खरीदे छोटे मोटे amount में चीजें नहीं खरीदे तो ऐसे में बहुत जादा सरूरी हो जाता है कि MSME जो goods बनाती है अच्छी quality की goods बनाती है वो भी इनके सामने खड़ी हो पाए ये बोलते होगे कि भी आप मैं भी goods बनाती हूँ आप मेरे बारे में भी सोच सकते हो first है मैं small business वाली हूँ I have seven people who are standing in this line ठीक है imagine कर लीजे और सारे ही क्या है bulk producers है मतलब बड़े-बड़े large companies के लोग है ऐसे scenario में मुझे क्या लगेगा यार मैं तो पीछे ही हट जाती है मैं तो घड़ी चली जाती हूँ कि इन लोग के सामने तो मेरे टिकने की उमीदी नहीं है लेकिन specifically मेरे और वो बायर के लिए बल्क बायर के लिए एक मीट अरेंज की जा रही है ऐसे scenario में मुझे जाधा opportunities भी तो मिलेंगी उनका उनको अपना product दिखाने की उनको बताने की क्या मैं इतना बेटर कर सकती मैं इतना करके आपको दू दे रही हूँ तो वो सारी चीज़ों की आपको opportunity यहाँ पर मिल जाती है What they say Invited to participate in buyer seller meets to bring them closer to अब ऐसे bulk buyers अगर meets में मिलेंगे तो जब भी उनको requirement आएगी तो MSME को contact करेंगे कि नहीं करेंगे मैं गई meet के लिए मैंने अपने products दिखा है दिखा दिए सामने वाले सारे क्या कर रहे है मतलब सामने वाले जो थे वो bulk buyers थे bulk buyers ने मेरे products देख ले लेकिन अभी उनको requirement नहीं है हो सकता है दो महीने बाद उनको requirement आजा है और उनको फट से याद आई यार वो meet में मिली थे यार उसके पास यह products आते है मैं तो उसको इसको इसको काम मिल जाएगा इवन future के लिए पर एक प्रोस्पेक्ट खुला रहता है कि फ्यूचर में आप एक तरह से एडवर्टाइज से तो कर रहे हो इंसान products कब खरी देगा जब उसको जरूरत होएगी लेकिन आप तो आज से एडवर्टाइज करना शुरू कर देते हो ना जैसे मैं आपको एग्जाम्पल देते हूं टीवी देखते हैं चीक है टीवी पर अलग-अलग चीज़ों किया जाते है फोरसे रेफ्रिजुरेटर की आड आ रही है अभी आपके घर में अच्छा खासा रेफ्रिजुरेटर आपको रेक्वार्मेंट नहीं है तो वह एडवाले क्या बंद कर देंगे आप यहां पर जाके अपना प्रड़क्ट शोकेस कर रहे हैं अपनी एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं और सामने वाले को जब रेक्वार्मेंट रहेगी वह आपको बिला लेगा तो ऐसे यह क्लोज करती हैं मतलब क्लोजर ले जाती हैं MSME को किन के पास? बल्क बायर्स के पास फिर यह बोलते हैं पार्टिसिपेशन इन दीज प्रोग्राम्स एनेबल्स MSMEs to know the requirements of bulk buyers आपको ना सिर्फ उनकी से मिलके उनकी products बनाने की चीज मिल जाती है, offer मिल जाता है लेकिन आपको उनकी requirements के बारे में भी पता चल जाता है first day मैं refrigerator बनाते थी on a very small scale अब मैं ऐसी मीट में गई, वहाँ पे मेरे पास जितने भी bulk buyers आये उनने मुझसे पुछा क्या आप double door वाला fridge बनाते हैं पर मैं नहीं बनाते थी अभी तक बट मेरे पास जतने भी आये सबने यह equation किया double door double door बनाते हैं मैंने उनको तो ना ना बोल दिया लेकिन घर आके मैंने सोचा यार यह double door तो बहुत जाता demand में है मतलब मुझे भी double door वाला बनाना शुरू करना चाहिए तो यहां से मुझे क्या मिलेगा मुझे मिलेगा यहां से idea कि रही है requirement कि इस चीज किया है requirement इस चीज किया है फिर मैं भी बहुत प्रेडियूस करना start कर दूँगे तो next meet में if we'll be meeting the same person तो we can say them na कि यार अब हमने भी बनाना शुरू कर दिया if you have the requirement you can actually purchase it from us यह कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं बिलकुल कर सकते हैं फिर वो बोलते हैं help the bulk buyers to know the capabilities of MSMEs for their purchases ऐसी meets से MSMEs की capabilities के बारे में भी पता चल जाता है किने bulk buyers को यहां पर पूरी चीज बेस्ट है bulk buyers पर जो बहुत जादा quantity में purchase करते हैं वही ऐसे platform पर मिल रहे हैं किनसे MSME वालों से बातचित कर रहे हैं अपनी requirements उने बता रहे हैं यह अपने products के बारे में बता रहे हैं और future में कभी भी अगर इनको requirement arise होते हैं तो वह वापिस इनके पास आके उनसे products खरीद सकते हैं सो ऐसी meets काफी जादा important होती है for both of them सो यह एक buyer है तो दूसरा seller है यह है bulk buyer और यह seller और वो भी कौन सा MSME से belong करता है तो ऐसी meets से दोनों को मिलने का मौका मिल जाता है बातचित करने का मौका मिल जाता है which is again good for what? Marketing so I hope आपको यह point भी समझ में आया होगा कोई भी doubt है तो comment section में जल्दी से लिखके बता दीजे with that अगर notes नहीं है तो marketing sorry magnetbrains.com पर जाके आप notes ले सकते हैं thank you so much